हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 9.3 का क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं क्या है। Find the sum of geometrical progression. हमें एक जीपी सीरीज गिवन है, उसकी सभी टर्म्स का हमने क्या करना है, सम फाइंड आउट करना है। किस तरीके से करते हैं जीपी का सम फाइंड आउट वो देखते हैं। सबसे पहले देखो हमारे पास जो जीपी गिवन है उसकी फर्स्ट टर्म है 0.15, फिर है 0.015, फिर है 0.0015। इस तरीके से हमारी जीपी सीरीज है। इसकी 20 टर्म्स का सम हमने फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फर्स्ट टर्म देख लेते हैं, ए इज इक्वल टू क्या है हमारी 0.15। उसके बाद ज्योमेट्रिकल प्रोग्रेशन के अंदर हम देखते हैं common ratio R, R equal to क्या है, second term divided by first term होती है। सेकंड टर्म क्या है 0.015 अपॉन में फर्स्ट टर्म क्या है 0.15। क्लियर। अब यहाँ पे देखो पॉइंट के बाद 3 डिजिट हैं, यहाँ पे पॉइंट के बाद 2 डिजिट हैं, तो यहाँ पे हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा और क्या आ जाएगा 0.1 आ जाएगा आर की वैल्यू, कॉमन रेशो की वैल्यू। क्लियर है। उसके बाद बात करते हैं हम सम की। एस एन सम के हमारे दो फॉर्मूले होते हैं, एक तो होता है आर ग्रेटर देन 1 के लिए, एक आर होता है लेस देन 1 के लिए। दोनों का आपको पता है, इंट्रोडक्शन के अंदर मैंने बता रखा है, और कहाँ पे लेस देन 1 और कहाँ पे ग्रेटर देन 1 यूज करते हैं और क्यों करते हैं वो रीजन भी इंट्रोडक्शन के अंदर बताया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो आर की वैल्यू क्या है, 1 से लेस है, 0.1 है, तो यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगेगा हमारा, यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा a into one minus R की पावर एन अपॉन में 1 माइनस आर। अगर आर की वैल्यू ग्रेटर देन 1 होती तो हमारा फॉर्मूला लगता ए इंटू आर की पावर एन माइनस 1 अपॉन में आर माइनस 1। ठीक है, तो यहाँ पे वैल्यू देखते हैं, हमें एन इज इक्वल टू क्या गिवन है, 20 टर्म्स। वैल्यू पुट करते हैं S twenty is equal to A की वैल्यू क्या है हमारी 0.15 इंटू 1 माइनस आर की वैल्यू क्या है 0.1 की पावर 20 अपॉन में 1 माइनस आर की वैल्यू क्या है 0.1। क्लियर, वैल्यू पुट कर दी हमने। इसको सिंप्लीफाई करते हैं थोड़ा सा। S twenty is equal to क्या आ जाएगा 0.15 इंटू 1 माइनस 0.1 की पावर 20 अपॉन में 1 माइनस 0.1 क्या हो जाएगा 0.90। क्लियर, यहाँ पे भी देखो पॉइंट के बाद 2 डिजिट है, यहाँ भी पॉइंट के बाद 2 डिजिट्स हैं, पॉइंट से पॉइंट रिमूव हो जाएगा और 15 वन जा 15, 15 सिक्स जा 90। तो सम ऑफ 20 टर्म्स क्या आ गया हमारा, S twenty equal to one by six into one minus zero point one की पावर 20। तो यहाँ पे इसको छोड़ देंगे, बाकी सिंप्लीफाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि 0.1 की पावर 20 को अगर सिंप्लीफाई करेंगे तो बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा, तो ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन करने की ज़रूरत नहीं है। दिस आंसर इज सफिशियंट। तो this is the sum of twentieth terms of a GP.
आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अदरवाइज देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8 क्या है। क्वेश्चन नंबर 8 के अंदर हमें जीपी सीरीज गिवन है root seven comma root twenty one comma three root seven इस तरीके से। एन टर्म्स का सम हमने क्या करना है, यहाँ पे फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, अपनी फर्स्ट टर्म देख लेते हैं इस जीपी सीरीज की। ए इज इक्वल टू क्या है, रूट सेवन। कॉमन रेशो क्या है, आर इज इक्वल टू क्या होती है, सेकंड टर्म अपॉन में first term, means root twenty one upon में रूट सेवन। क्लियर। अब रूट ट्वेंटी वन को क्या लिख सकता हूं मैं, under root seven into three upon में यहाँ पे क्या लिख सकता हूं, अंडर रूट सेवन। तो यहाँ पे देखो इसको ब्रेक करके लिखे तो under root seven into under root three upon में under root seven. Under root seven से under root seven cancel out हो गया तो क्या बचा यहाँ पे, अंडर रूट थ्री। क्लियर। तो कॉमन रेशो की वैल्यू क्या आ गई, R equal to root three. R की वैल्यू आ गई, ए की वैल्यू आ गई, दोनों की वैल्यू आ चुकी है हमारे पास। अब हमें सम फाइंड आउट करना है। सम कैसे निकालेंगे, S N is equal to कौन सा फॉर्मूला यूज करें, ध्यान से देखो। यहाँ पे हमें एन टर्म्स का सम फाइंड आउट करना है तो हम कोई भी फॉर्मूला यहाँ पे यूज कर सकते हैं। R is equal to root three given है हमारा, तो क्या हो जाएगा देखो, S N is equal to A into one minus R की पावर एन अपॉन में one minus R. Value put करते हैं, एन टर्म्स का फाइंड आउट करना है तो S N is equal to A की वैल्यू क्या है, root seven into one minus R की वैल्यू क्या है, रूट थ्री की पावर एन अपॉन में one minus root three. Clear है। अब यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर में रूट वाली टर्म आ गई, तो इसको मुझे क्या करना पड़ेगा, रेशनलाइज करना पड़ेगा, क्योंकि रूट को रिमूव करना है। तो कैसे करेंगे इसको रेशनलाइज हम, वन माइनस रूट थ्री है तो क्या करेंगे, वन प्लस रूट थ्री से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे और वन प्लस रूट थ्री से ही इसको डिवाइड कर लेंगे। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप में क्या आता है। S N is equal to root seven into one plus root three into one minus root three की पावर एन। ये आ गया हमारे पास। डिनोमिनेटर में क्या आएगा, यहाँ पे a minus B A plus B का फॉर्मूला लग जाएगा। क्या होता है, A square minus B square, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन का स्क्वायर माइनस में रूट थ्री का स्क्वायर। क्लियर। नेक्स्ट स्टेप देखते हैं इसका। S N is equal to क्या बन गया यहाँ पे, under root seven into one plus root three into one minus root three की पावर एन अपॉन में वन का स्क्वायर वन माइनस में रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा हमारा टू, तो वन माइनस टू। यहाँ पे अगर सम की बात करें तो S N is equal to क्या आ गया हमारा, root seven into one plus root three इंटू में वन माइनस रूट थ्री की पावर एन। सॉरी यहाँ पे थ्री आएगा हमारा क्योंकि स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा। अब वन माइनस थ्री कितना हो गया, यहाँ पे डिनोमिनेटर में आ गया माइनस टू, तो ये क्या आ गया हमारा S N is equal to minus का root seven by two into one plus root three into one minus root three की power n. This is the sum of n terms. ठीक है, अब हमें यहाँ पे आर माइनस वन से अगर फॉर्मूला यूज करके भी निकालेंगे तब भी हमारा सेम ही आंसर आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, क्लियर है। क्वेश्चन में कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगे तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching this video. Thanks.